रिलीज के एक दिन पहले पोस्टपोन हुई divyanka tripathi की the magic of Shiri, Jain समाज के विरोध के चलते मेकर्स ने उठाया ये कदम। divyanka tripathi की web series the magic of Shiri अब पोस्टपोन हो गई है। JioCinema पर आने वाली ये सीरीज 13 जुलाई को प्रीमियर होने वाली थी, लेकिन अब इसे मेकर्स ने पोस्टपोन कर दिया है। इस सीरीज के ट्रेलर में दिव्यंका यानी शीरी के पति को किसी को बिना बताए भागकर जैन समाज की दीक्षा स्वीकार करते हुए दिखाया है और इस सीन के साथ जिस तरह से जैन समाज को पेश किया गया है, उसे लेकर जैन समाज ने विरोध जाहिर किया है। टीवी नाइन से बातचीत में आचार्य तीर्थभद्र सुरेश्वर जी महाराज की तरफ से कहा गया है कि the magic of Shiri का ट्रेलर देखने के बाद हम कह सकते हैं कि ये सीरीज पूरी तरह से जैन धर्म की मान्यताओं का उल्लंघन कर रही है। यह लोगों को इसकी धार्मिक प्रथाओं के बारे में भी गुमराह कर रही है, जो किसी भी जैन धर्मीय को स्वीकार्य नहीं है। हमने कई सरकारी अधिकारियों को हमारी इस चिंता को लेकर पत्र से संपर्क किया था। हमें खुशी है कि इस सीरीज की रिलीज को पोस्टपोन करने का फैसला लिया गया है। उन्होंने आगे कहा कि इस सीरीज में श्वेतांबर संप्रदाय के एक जैन भिक्षु को दिखाया गया है, जो किसी भी अपने से अलग लिंग के व्यक्ति के सामने खुद के शरीर का कोई भी अंग नहीं दिखाता, पूरी तरह से कपड़े पहनता है। लेकिन सीरीज में उन्होंने इस तरह से कपड़े पहने हैं कि उनके शरीर के ऊपर का कुछ हिस्सा खुला नजर आ रहा है। एक जैन भिक्षु ब्रह्मचर्य का पालन करता है, जहां उन्हें महिलाओं को छूने की भी सख्त मनाही होती है, इसलिए उनके कपड़े खींचना स्वीकार्य नहीं है। सोर्सेस के अकॉर्डिंग जल्द ही क्रिएटर्स इस सीरीज को एडिट करेंगे और फिर ये series OTT platform JioCinema पर स्ट्रीम की जाएगी, जहां इस बात का खास ध्यान रखा जाएगा कि इस सीरीज की वजह से किसी की भावनाएं आहत न हो।